हम लोग को पढ़ना है आज स्ट्रेस Strain Curve, है ना। Stress strain curve, stress strain curve, stress strain curve. उसके लिए स्ट्रेस और स्ट्रेन मतलब क्या होता है, दोनों का मतलब वो एकदम समझना पड़ेगा। और ऐसा हो ही नहीं सकता है कि एग्जाम में ना आए, एकदम पक्के तौर पे एग्जाम में आएगा ही आएगा। मतलब जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें पक्का एकदम ये रहता ही रहता ही है कि स्ट्रेस और स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेस और मतलब स्ट्रेस Strain Curve क्या होता है ना, कर्व बनाने के लिए आता है एग्जाम में। कर्व मतलब क्या है ना कि जैसे एक हम वायर लेंगे अभी और उस वायर को, उस वायर को ऐसे लिए और यहां पर मान लो इस वायर को ऐसे यहां पर टांग दिए, उस वायर को यहां पर टांग दिए और टांगने के बाद फिर उसमें हम एक पत्थर बांध दिए, बहुत भारी पत्थर, मान के चलो कि 10 केजी का पत्थर बांध दिए। उसके बाद क्या किए, मेरा मूड खराब हुआ, हम उसमें अब बांध दिए 20 केजी का पत्थर, फिर 30 केजी का पत्थर, ऐसे करके उसमें 20 केजी, 30 केजी, 40 केजी, 50 केजी पत्थर का वेट बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे। एक समय आएगा कि वो वायर खींचते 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 क्या होगा, टूट जाएगा। समझ में आया? वायर खींचते खींचते टूट जाएगा। तो जब टूट जाएगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, हम्म, फ्रैक्चर पॉइंट। जैसे ही वो वायर टूटेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रैक्चर पॉइंट। और एक उसका लिमिट होगा ना खींचने का। तो ये सब जो फेनोमेना हो रहा है कि वो वायर टूट जा रहा है या फिर टूटने से पहले खींच रहा है, तो उसको जब हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रेस Strain Curve. ठीक, स्ट्रेस के बारे में अच्छे से हम समझा चुके हैं। स्ट्रेस वो होता है जो हम लोग लगाते हैं, और स्ट्रेन, स्ट्रेन मतलब जो लेंथ में नया चेंजेस दिखाई देता है। वायर में तुम 10 केजी, 20 केजी, 30 केजी, 40 केजी का वेट ऐसे लटकाते गई, लटकाते गई, लटकाते गई, और वो वायर खींचते गया, खींचते गया, खींचते गया, खींचते गया, तो तुम स्ट्रेस देते गई, देते गई, और वायर खींचते गया, खींचते गया, यानी कि उसमें स्ट्रेन आते गया, आते गया, और फाइनली एक ऐसा पॉइंट आया जिस समय वो वायर टूट गया। और कभी खींच भी तो रहा था वो, उसके बाद ना टूटा। तो उसी को अभी हम लोग क्या करेंगे, ग्राफिकली रिप्रेजेंट करेंगे, और उसी को क्या बोलेंगे, स्ट्रेस Strain Curve. हम जैसा अभी हम जैसे जैसा ग्राफ बनाएंगे ठीक वैसे ही वैसे ही सेम टू सेम तुमको बनाना, बनाना है। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ तो मतलब पूरा ग्राफ गया। ठीक, तो हम ध्यान से देखना भी। चलो एक वायर हम लेंगे, और ये वायर क्या चीज का होगा, सवाल ये भी है कि वायर क्या चीज का होगा। तो ये वायर, ये वायर या तो कॉपर का होगा, या तो कॉपर का होगा, या तो एल्यूमिनियम का होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। रबर के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं? ये जो स्ट्रेस Strain Curve है ये रबर का क्यों नहीं बना रहे हैं? क्योंकि जो रबर होता है ना वो तो तुरंत टूट जाता है। रबर में तो प्लास्टिक नहीं ना होता, रबर, रबर को ऐसे ऐंठोगे ऐंठोगे पट से टूट जाएगा वो। तो इसलिए रबर के लिए ये ग्राफ नहीं बनेगा, ये ग्राफ किसके लिए बनेगा, कॉपर और एल्यूमिनियम के लिए। हाँ, रबर के लिए भी ग्राफ बनता है, है ना, ऐसा नहीं है स्ट्रेस Strain Curve रबर, रबर जो होता है उसके लिए नहीं बनता, बनेगा। लेकिन हम लोग को यहां पर जो स्ट्रेस Strain Curve पढ़ना है वो इन सब्सटेंसेस का पढ़ना है, कॉपर, एल्यूमिनियम। ये एक अलग क्लास ऑफ सब्सटेंसेस होता है, इसको हम लोग एक नाम भी देते हैं। क्या नाम देते हैं इसको, लिख रहे हैं हम यहां पर, डक्टाइल सब्सटेंसेस। क्या बोलते हैं, डक्टाइल सब्सटेंसेस, इसको हम लोग बोलते हैं डक्टाइल सब्सटेंसेस, है ना। और, और भी एक क्लास ऑफ सब्सटेंस होता है, चलो हम उसके, उसके बारे में लिखते हैं। और भी एक क्लास ऑफ सब्सटेंस होता है जिसको हम लोग बोलते हैं brittle substance, brittle substances, brittle substances, brittle substances. इनमें ब्रिटल सब्सटेंसेस क्या होता है? तो ब्रिटल सब्सटेंसेस उसको बोलते हैं, जैसे कि यहां पर एग्जांपल सबसे अच्छा इसका ग्लास, ग्लास। अरे भाई प्लेट लो, प्लेट को छोड़ दो तो प्लेट गिर के टूट जाएगा, तो प्लेट कैसा हुआ? ब्रिटल सब्सटेंस हुआ। क्या उसको खींचने का जरूरत पड़ेगा? बोलो बोलो तुम लोग, क्या प्लेट को हम लोग खींचेंगे? मतलब उसका कोई लिमिट होगा? नहीं, वो तो जैसे ही उसको छोड़ेंगे वो टूट जाएगा, या फिर जैसे उसको ऐसे करके कस के मान लो खींच दिए तो वो एक ही बार में टूट जाएगा। मतलब ये जो, अ, ब्रिटल सब्सटेंस होता है ये एक अलग क्लास में आया, और ये जो डक्टाइल सब्सटेंसेस है जैसे कि कॉपर, एल्यूमिनियम, ये एक अलग क्लास में आया, इसका क्लास अलग हुआ और इसका क्लास अलग हुआ, दोनों अलग अलग क्लासेस हुआ। तो ये जो अभी हम तुमको पढ़ाने वाले हैं स्ट्रेस Strain Curve, ये किसका है? ये डक-, डक्टाइल सब्सटेंस का बना रहे हैं कि ब्रिटल का? ये जो अभी हम ग्राफ बनाएंगे ये डक्टाइल का बनाएंगे कि ब्रिटल का? तो जवाब है ब्रिट-, डक्टाइल का। किसका बनाएंगे? डक्टाइल का, यानी कि कॉपर और एल्यूमिनियम, ये सब सब्सटेंसेस का यहां पर हम ग्राफ बनाने वाले हैं। और एग्जाम में देखना कि क्या लिखा हुआ है, डक्टाइल लिखा हुआ है कि ब्रिटल लिखा हुआ है। जनरली यहां पर एग्जाम में डक्टाइल ही आता है। एग्जाम में क्या आता है? डक्टाइल, है ना। तो यहां पर जो ग्राफ बन रहा है किसका बन रहा है? डक्टाइल, जैसे कि कॉपर, एल्यूमिनियम, ये सब वायर्स का बन रहा है, ठीक है। तो यहां पर हम लिख रहे हैं कि ये ग्राफ किसके लिए? वायर के लिए है। चलो यहां पर ये जो तुमको कौन सा एक्सिस है, चलो इस एक्सिस का नाम बताओ जल्दी से, इस एक्सिस का नाम बताओ, कौन सा एक्सिस है ये, जल्दी। ये एक्सिस का नाम Y axis, और ये कौन सा है?
Sir Y axis.
एक्स। तो ये जो एक्स एक्सिस है इसमें हम रिप्रेजेंट करेंगे स्ट्रेन को। स्ट्रेन का मतलब बता दिए हम अभी, खिंचाव, खिंचाव। जैसे वायर को हम लोग क्या देते हैं? स्ट्रेस। तो स्ट्रेस देने से क्या आता है? स्ट्रेन, यानी कि वायर को स्ट्रेस दिया यानी कि उस पर फोर्स लगाएं, और फोर्स लगाने से ही क्या आता है? स्ट्रेन, यानी कि खिंचाव, ठीक। तो यहां पर हम इधर किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? स्ट्रेन। इस तरफ स्ट्रेन बढ़ रहा है, और इस तरफ कौन बढ़ेगा? इस तरफ कौन बढ़ेगा? स्ट्रेस,
Stress.
Stress. ये इस तरफ ग्राफ होगा स्ट्रेस का। अभी दोनों का ग्राफ प्लॉट करते हैं, एकदम एग्जैक्टली यही बनेगा, देखना ध्यान से। यहां पर एक हम पॉइंट ले रहे हैं ओ, और ये ओ पॉइंट एकदम स्ट्रेट गया है, स्ट्रेट लाइन एकदम स्ट्रेट, ठीक। यहां पर हम इसको मार्क कर दिए ए। इसके बाद फिर ऐसा एकदम एग्जैक्टली यही बनना चाहिए ग्राफ, ठीक है। <clears throat> इसको थोड़ा और ऊपर कर लेते हैं, ये हल्का और ऊपर होगा, नीचे नहीं होना चाहिए ये ग्राफ, नीचे नहीं जाना चाहिए, ये ऐसे जा करके और ऊपर जाना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर ज़्यादा भी नीचे नहीं जाएगा, ये यहाँ पर आकर के रुक जाएगा फाइनली, ठीक। इसको हम बोलेंगे पॉइंट, इसको हम बोलेंगे पॉइंट बी, इसको हम बोलेंगे पॉइंट सी, इसको हम बोलेंगे पॉइंट डी, और इसको हम बोलेंगे पॉइंट ई। एग्जैक्टली एकदम ग्राफ यही बनना चाहिए। पहले ग्राफ को एकदम जल्दी से छापो, फिर एक एक पॉइंट यहाँ पर इस इस पॉइंट इसका मतलब क्या है, इस ए बी का मतलब क्या है, बी सी का मतलब क्या है, सी डी, हर एक पॉइंट का मतलब समझाएंगे। और जो हम बोल रहे थे कि वायर में एक बार दस केजी का लोड लगाएं, फिर बीस केजी का, फिर तीस केजी का, फिर चालीस केजी का, तो यानी कि वो खींचता ही चल जाएगा ना। वायर में पहले दस केजी का वेट, फिर बीस केजी का, फिर तीस केजी का, तो उसका वजन वायर का हम बढ़ाते जा रहे हैं। तो वायर खींचते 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 खींचते, तो वही हम ग्राफ बनाए हैं कि खींचते खींचते कहां पर टूटेगा वो, यहां पर। जैसे ही वो ई पॉइंट पर पहुंचेगा तो वायर टूट जाएगा, ठीक। और इस ई पॉइंट को क्या बोलते हैं हम लोग, इस ई पॉइंट के बारे में लोग अभी लिख दे रहे हैं, इस ई पॉइंट को हम लोग बोलते हैं फ्रैक्चर पॉइंट। क्या बोलते हैं? फ्रैक्चर पॉइंट, फ्रैक्चर पॉइंट बोलते हैं इसको, या फिर रप्चर पॉइंट भी नाम होता है इसका, ई पॉइंट का। पहले ग्राफ छापो जल्दी से। एक काम करना ना कि इसको इतना नीचे नहीं करना, ठीक है, इसको थोड़ा स्ट्रेट ही ले जाओ, नीचे मत करो इसको। नीचे करने से कहानी चेंज हो जाएगा, इसको नीचे नहीं करना है, इसको ऐसे ऊपर ही दिखाना है, ठीक है। नीचे नहीं आना चाहिए ग्राफ एक भी, इसको ऊपर ही लेके जाना है, यानी कि ये डायरेक्शन है ग्राफ का, इस तरफ ग्राफ जा रहा है हमेशा। फिर यहाँ पर देखो नीचे आया हल्का, इस तरफ नीचे आया, बाकी ऐसे हमेशा इंक्रीजिंग होना चाहिए ग्राफ, ठीक है, नीचे डाउन की तरफ नहीं आना चाहिए। <clears throat> चलो अब हम यहाँ पर इसको हटा रहे हैं, ये वाला, ये ग्राफ डक्टाइल सब्सटेंसेस के लिए बन रहा है, वो तुमको एकदम क्लियर हो गया कि डक्टाइल सब्सटेंसेस के लिए ही स्ट्रेस Strain Curve प्लॉट होता है। ब्रिटल सब्सटेंस के लिए दूसरा होगा, ब्रिटल सब्सटेंस का भी होता है, लेकिन हम लोग सिर्फ यहाँ पर किसका बात कर रहे हैं अभी, डक्टाइल सब्सटेंसेस का, ठीक। डक्टाइल सब्सटेंस के लिए ग्राफ बना रहे हैं। अब ध्यान से सुनना, यहाँ पर हर एक पॉइंट के बारे में अच्छे से समझाएंगे। देखो सबसे पहले यहाँ पर तुम ध्यान दो इस पे, ये ओ ए, ये ओ ए कैसा दिख रहा है, ये ओ ए कैसा दिख रहा है, स्ट्रेट लाइन। ये ओ ए कैसा दिख रहा है, स्ट्रेट लाइन दिख रहा है ओ ए, बोलो हाँ। तो यहाँ पर वही लिख रहे हैं, अ, ओ ए के बारे। पहले हम लिख रहे हैं यहाँ पर ओ ए, पॉइंट वाइज पॉइंट लिखना, ठीक है। O A is a straight, is a straight line which represents, which represents that stress, stress is directly, stress is directly proportional, proportional to strain. OA देख रही हो, ओए में स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। मतलब, मतलब जितना ज्यादा खींचोगी, जितना ज्यादा वायर को खींचोगी, खींचोगी मतलब जितना उसमें लोड बढ़ाओगी, मतलब जैसे मान लो कि ये वायर था, यहां पर साइड में चलो बना रहे हैं यहां पर, जैसे ये वायर था, ये वायर का लेंथ ओरिजिनल लेंथ था, ये वायर का कैसा लेंथ है, ओरिजिनल लेंथ है। इस वायर पे हम लोड लटकाते हैं पांच केजी का, कितना केजी का, पांच केजी।
तो ये वायर थोड़ा खींच जाएगा, है ना, ये वायर थोड़ा सा खींच जाएगा और खींच करके कहाँ आएगा, मान लो ये वायर खींच करके ऐसे हो गया, ये पाँच के जी यहाँ पर अभी, और ये इसका लेंथ था एल, और ये इसका कौन सा लेंथ हुआ, ये इसका कौन सा लेंथ हुआ, चेंज इन लेंथ, नया लेंथ जो हुआ है ना, लोड को लटकाने के बाद जो नया लेंथ मिला उसको हम क्या बोल रहे हैं, चेंज इन लेंथ। तो <clears throat> यहां पर तुम और अगर दस केजी का लटका दो तब ये और खींच जाएगा, सही बात है कि नहीं, दस केजी का लटकाओगी तो और खींचेगा ना, बीस केजी लटका दोगी तो और आ जाएगा नीचे। तो जितना ज्यादा तुम स्ट्रेस दोगी, मतलब जितना यहां पर लोड लगाओगी उतना ही ज्यादा इसमें खिंचाव आएगा, यानी कि स्ट्रेन आएगा। तो देखो यहां पर ये देख रही हो स्ट्रेट लाइन, ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ फिजिक्स में क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये स्ट्रेस और स्ट्रेन साथ साथ चल रहा है, मतलब तुम जितना यहां पर लोड लटकाओगी उतना ही ज्यादा ये खींचेगा, है ना, ये ओ ए रीजन रिप्रेजेंट कर रहा है उसको। और फिर देखो ये बीसी रीजन, एबी रीजन देख रही हो, ये एबी, एबी रीजन देख रही हो, ये थोड़ा सा कर्व जैसा नहीं दिख रहा तुमको, ये जो एबी रीजन है ये थोड़ा इस तरफ हो गया कर्व की जैसा, मतलब कुछ इस टाइप का, देखो ये कर्व जैसा हो गया हल्का ये। लेकिन ये जो ओए तुमको दिख रहा है ये कैसा है, स्ट्रेट लाइन। तो यहां पर देखो ओए के बारे में हम क्या बोले हैं कि ओए एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ है जिसमें स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो तुम लोग खुद बताओ, जब स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता था तो उसको हम लोग कौन सा लॉ बोलते थे? ओए रीजन में एक लॉ फॉलो हो रहा है, उस लॉ का नाम क्या है, कौन सा लॉ बोलते थे उसको हम लोग, है कौन सा लॉ बोलते थे? Hooke's law, Hooke's law, Hooke's law is obeyed. ये हुक्स लॉ कहां ओबे हो रहा है? ओए रीजन में। ये ओए रीजन दिख रहा है, ये यहां पर हुक्स लॉ ओबे हो रहा है। मतलब ग्राफ क्यों, क्यों ओबे हो रहा है? क्योंकि ग्राफ यहां पर स्ट्रेट लाइन जा रहा है। देखो बी में हम बार बार ऐसे कर्व जैसा हल्का इसको कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर जो ए बी रीजन है इसमें ग्राफ थोड़ा सा ऐसे हो गया है कर्व टाइप का, तो कर्व टाइप का हो गया, यानी कि ए बी रीजन में हुक्स लॉ ओबे नहीं हो रहा है। तो अब चलो हम लोग लिखते हैं हम यहाँ पर ए बी रीजन के बारे में। Region A B, A B region में क्या हो रहा है, ये रीजन ए बी ये वाला, इसमें क्या हो रहा है, Hooke's law, Hooke's law is, Hooke's law is not applicable, applicable मतलब, मतलब यहां पर जो strain, stress, stress is not proportional to strain, stress is not proportional to strain, proportional to strain, stress strain के प्रोपोर्शनल नहीं है। मतलब, मतलब अगर तुम इस वायर को खींचोगी, जितना ज्यादा खींचोगी तो स्ट्रेन ज्यादा आ जाएगा। क्या बोले हम, दोबारा रिपीट कर रहे हैं। देखो ओए तक क्या कहानी है, ये ओए देख रही हो, ये यहां तक ओए का कहानी ये है कि तुम जितना खींचोगी, जितना वायर को खींचोगी उतना ही ज्यादा यहां पर क्या दिखेगा तुमको, स्ट्रेन, यानी कि वायर का लेंथ उतना ही बढ़ेगा। लेकिन यहां पर जब तुम ए के बाद का बात करोगी, ए के बाद का बात करोगी तो तुम स्ट्रेस कम दोगी, मतलब थोड़ा ही खींचोगी और वो ज्यादा फैल जाएगा। दोबारा बताएँ, देखो यहाँ पर तुम जब ए तक पहुँची, ए तक पहुँची तो तुम जितना स्ट्रेन दे रही हो, उस जितना स्ट्रेस दे रही हो, मतलब तुम मान लो, तुम मान लो फोर्स दे रही हो टेन न्यूटन का, कितना फोर्स दी, टेन न्यूटन का, तो यहाँ पर ये कुछ ज्यादा ही खींच जा रहा है। किसके बाद ऐसा हो रहा है बोलो? ज्यादा खींचना कहाँ शुरू किया ये, ए के बाद, ए के बाद ये ज्यादा खींच रहा है, मतलब स्ट्रेस स्ट्रेन के साथ साथ नहीं चल रहा है। तुम थोड़ा सा, तुम थोड़ा सा खींच रही हो और स्ट्रेन ज्यादा आ जा रहा है, मतलब ये ज्यादा खींच जा रहा है। कौन, कौन ज्यादा खींच जा रहा है? वायर, वायर ज्यादा खींच जा रहा है, ठीक। वही देखो यहां पर लिखा हुआ है Hooke's law is not applicable. तो यहां पर क्या लिखोगी, यहां पर इसके आगे क्या लिखोगी, small stress produces, small stress produces large strain, large strain. छोटा सा स्ट्रेस ज्यादा स्ट्रेन प्रोड्यूस कर रहा है। अरे भाई छोटा सा स्ट्रेस, देखो ये ग्राफ इस तरफ जा रहा है, मतलब ज्यादा स्ट्रेन मिल रहा है, कहां पर, ए बी रीजन में। ये सारा कहानी किसके लिए, ए बी के लिए है। ए बी के आगे देखो, तुम लोग ए बी के आगे के आगे पे ध्यान दो। ए बी के आगे जब देखोगी तो ए बी के आगे भी देखो वहां पर बी सी डी ये सब में देखो स्ट्रेन ज्यादा है, स्ट्रेस भाई थोड़ा ही सही है लेकिन स्ट्रेन देखो ज्यादा है, ज्यादा उस तरफ गया ग्राफ, ज्यादा ऊपर जाने के बजाय ज्यादा इस तरफ गया है। यानी कि हम लोग वेट, वेट समझ रही हो, वेट, लोड, लोड और वेट एक ही चीज है। मतलब हम लोग जो ले रहे थे <coughs> पाँच केजी का वहां पर जो सब्सटेंस ले रहे थे उसको दस, बीस, तीस उसका वजन बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे और फाइनली वो इस पॉइंट पे, ई पॉइंट पे आके वो क्या होगा, टूट जाएगा। ठीक, ई पॉइंट पे आके वो क्या हो जाएगा, फ्रैक्चर हो जाएगा। किसका क्या चीज फ्रैक्चर होगा, वायर फ्रैक्चर होगा। आया जी समझ में है? तो चलो चलो पहले इसको लिख लो, फिर हम इसको हटा रहे जल्दी से। अभी हम लोग सिर्फ कहां तक का बात किए हैं, इसका ए बी रीजन का बात की और ए पॉइंट का। अच्छा ए पॉइंट को हम लोग एक खतरनाक नाम भी दिए हैं, क्या नाम है ए का, ए का नाम लिखते हैं, ठीक है। ए पॉइंट को हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। ए पॉइंट को हम लोग बोलते हैं प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। वैसे ही बी पॉइंट को भी एक नाम दिए हैं, बी पॉइंट का भी एक नाम है, अभी बी का भी नाम लिखेंगे। सी का कोई नाम नहीं, सी बस एक ऐसे रैंडम पॉइंट है, लेकिन सी का यहां पर बहुत इज्जत है। क्या इज्जत है अभी बता रहे हैं। और ये जो डी पॉइंट है, ये डी पॉइंट का भी एक नाम है, ई का तो देखो नाम लिखी दिया फ्रैक्चर पॉइंट। हर एक पॉइंट्स का जो नाम लिखेंगे ना अभी हम, उसी से तुमको क्लियर हो जाएगा कि ये ग्राफ समझा क्या रहा है, ठीक है। चलो पहले इसको लिखो, फिर हम इसको छाप मतलब हटा रहे इसको। <clears throat> अब सुनो ध्यान से, यहां पर हम लोग कहां तक डिस्कस कर लिए, किस पॉइंट तक डिस्कस कर लिए, ए बी तक, ठीक है। ए बी के बाद समझो, ए बी के बाद क्या हो रहा है। देखो यहां पर अब आते हैं हम लोग बी पॉइंट पे, पॉइंट बी। पॉइंट बी को हम लोग दो नाम दिए हैं, पॉइंट बी का यहां पर दो नाम है, एक है इलास्टिक लिमिट इलास्टिक लिमिट, और दूसरा एक और नाम है इसका यील्ड पॉइंट। क्या नाम है? इलास्टिक लिमिट और यील्ड पॉइंट, दो नाम है। किसका? इस पॉइंट बी का। पॉइंट ए का नाम लिख दिए थे पीछे अभी जस्ट, प्रोपोर्शनलिटी लिमिट, और बी पॉइंट का क्या नाम है? इलास्टिक लिमिट या फिर यील्ड पॉइंट। किसका? बी पॉइंट का। वैसे ही सी का क्या है वो सब बताएँगे। अब मेरा बात ध्यान से सुनना, अब यहीं पर ध्यान से सुनने वाला बात है। क्या ध्यान से सुनने वाला? देखो यहाँ पर जो वायर है, वायर चलो यहाँ पर हम लेके आते हैं। देखो ये वायर यहाँ पर, हाँ ये वाला जैसे वायर है, ठीक, इस वायर को जैसे हम ऐसे खींचेंगे, इस वायर को हम खींचेंगे तो खींचेंगे खींचेंगे और फिर इसको छोड़ देंगे, बहुत कस के खींचे मान लो इस पर, और उसके बाद छोड़ दिए तो ये अपना ओरिजिनल पोजीशन वापस आएगा, हैं, आ जाएगा, आ जाएगा। लेकिन अगर बहुत कस के खींच दिए तो ऐसा भी हो सकता है कि वो वैसे ही रह जाए। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है स्प्रिंग। स्प्रिंग को जब ऐसे करके हम लोग खींचते हैं तो स्प्रिंग को ऐसे करके खींचते हैं और छोड़ देते हैं तो अपना वापस ओरिजिनल पोजीशन में आता है। लेकिन कभी-कभी अगर ज़्यादा खींच दिए तो वो वैसे ही रह जाता है। कौन? स्प्रिंग। ज़्यादा खींच देते हो अगर उसको तो वैसे ही जो उसका पोजीशन है उसी में वो रह जाता है स्प्रिंग, ठीक। तो यहां पर देखना बी पॉइंट पे, अगर तुम इसको यहां पर लिखते हैं, चलो वो कहानी जो भी हम बता रहे थे, <clears throat> if we remove the load, if we remove the load, पहले कितना केजी का लोड लगाई थी फुलजेंशिया बोलो, पहले तुम इस पे कितना केजी का लोड लगाई थी इसको खींचने के लिए, हैं, कितना केजी का लोड लगाई थी इसमें? पांच केजी का, पांच केजी का लोड लगाई थी। तो वही हम लिख रहे हैं, if we remove the load, अगर उस पांच केजी का वजन को हम लोग हटा देते हैं तो हटाने के बाद क्या होगा? The wire, जो वायर रहेगा वो अपना ओरिजिनल लेंथ को गेन कर लेगा। अगर उस पांच केजी वाला वेट को हम हटा देते हैं तो वो वायर अपना ओरिजिनल लेंथ को गेन कर लेगा। तो वही लिख रहे हैं, if we remove the load the wire regains, regains its original length, original length, अपना ओरिजिनल लेंथ को वापस गेन कर लेगा, ठीक है, जैसा था वैसे ही हो जाएगा। कब तक? ए पॉइंट तक, एट नहीं ए पॉइंट तक नहीं, सॉरी सॉरी ए पॉइंट तक नहीं, देखो up till point B, up till point B. अरे भैया जब तुम उसको खींचोगी तो अगर ये वायर बी पॉइंट तक गया है तो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आएगा, लेकिन बी के बाद, बी के बाद मतलब अगर तुम उसमें मान लो तीस केजी का वेट दे दी, कितना केजी का वेट दे दी? तीस केजी का, उसके बाद फिर उसको छोड़ोगी ना स्प्रिंग को, तो वो मतलब लोड हटाओगी उसमें से, तीस केजी वाला वेट हटाओगी, उसके ब-, तब वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में वो नहीं आएगा, जैसा था खींचा हुआ वैसे ही रह जाएगा। तो ये लेकिन कब तक ये वापस आएगा? बी पॉइंट तक। अगर तुम उसको मतलब कि यहां पर चलो हम यहां पर लिख देते हैं, यहां पर तुम फाइव केजी का वेट दी मान लो, और बी तक पहुंचाने के लिए तुम दस केजी का वेट दी, और सी तक पहुंचाने के लिए तुम मान लो दे दी बीस केजी का वेट, तो अगर ये बी को पार कर गया, मतलब 10 केजी से तुम 1 केजी भी अगर ज्यादा वेट दे दी, तो उसके बाद फिर छोड़ोगी वायर, स्प्रिंग को या फिर वायर को, तो वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आएगा। तो कहां तक वो ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है, बोलो कहां तक वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है? बी, बी पे कि ए पे? कब तक वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है, ए तक कि बी तक? है बी तक। बी तक वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है, इसलिए पॉइंट बी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इलास्टिक लिमिट या फिर यील्ड पॉइंट। बी तक एक गारंटी है कि वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आएगा, बी के बाद वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आना बंद कर देगा। ठीक, ओरिजिनल पोजीशन में आना बंद कर देगा। अब आते हैं हम पॉइंट सी पे, यहां पर लिखते हैं, अ, <clears throat> point सी, पॉइंट सी नहीं लिखते हैं, रीजन बीसी लिखते हैं। ठीक है, रीजन बीसी, रीजन बीसी दिख रहा है तुम लोग को, ये, ये बीसी रीजन, ये दिख रहा है बीसी वाला, है ना। We increase the load, यहां पर अब हम क्या कर रहे हैं, वजन को बढ़ा रहे हैं। अरे भाई वो जो वायर था उसमें और भारी वजन लगा दिए, मतलब 5 केजी से ज्यादा लगा दिए। मान लो हम यहां पर लगा दिए, पहले 5 केजी का वजन उसमें लगाएं, उसके बाद उसमें हम 10 केजी का वजन लगाएं, उसके बाद अब हम क्या कर रहे हैं, उसमें 20 केजी का वजन लगा दिए। कितना लगा दिए, 20 केजी का। ठीक, तो जब 20 केजी का लगाए तो वो पहुंच गया पॉइंट, पहुंच गया वो पॉइंट सी पे। उससे पहले वो कहां था, पॉइंट बी पे था। उससे पहले वो कहां था, पॉइंट ए पे था। ठीक, तो जब पॉइंट सी का बात कर रहे हैं तो हम कितना वजन लगा दिए उस पर, कितना वजन लगा दिए, 20 केजी का। क्या वो वापस आएगा? मतलब ये जब इस, इस, हम जो 20 केजी का वजन है उसको जब हटा देंगे तो क्या वो वापस ओ पे आएगा, वापस घूम के, हैं, ओ पे वो वापस घूम के आएगा? बोलो, सोच के बोलो। नहीं आएगा, नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि देखो ये ग्राफ का ऐसा, अब ऐसा जाएगा, ये देखो ये इस टाइप का हो जाएगा, मतलब यहां पर आएगा। अरे जीरो नहीं होगा भैया, उसमें कुछ स्ट्रेन आ जाएगा, इस तरफ स्ट्रेन है ना, तो जब तुम इस बार उसको छोड़ोगी तो वो यहां जीरो नहीं होगा। जब सी से छोड़ोगी तो वो जीरो नहीं होगा, कहां पर आ जाएगा, इस पॉइंट पे आ जाएगा। और इस पॉइंट को हम चलो दे दे रहे हैं ओ डैश। तो अब वो वायर खींचा रहेगा। हाँ होता है ना ऐसा, स्प्रिंग को अगर हम लोग ज्यादा कस के खींच देते हैं तो वो खींचा ही रह जाता है ना। स्प्रिंग को अगर ज्यादा कस के खींच दिए तो कभी-कभी वो परमानेंटली वैसे ही रह जाता है स्प्रिंग। तो इसीलिए अगर तुम सी पॉइंट का बात करोगी तो सी पॉइंट पे क्या आएगा, परमानेंट स्ट्रेन। तो वही लिख रहे region BC we increase the load, BC region में लोड को हम लोग और इंक्रीज किए, है ना। एंड उसके बाद अब लोड हटाओगी तो क्या वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में आएगा? नहीं आएगा, वही बता रहे हैं बार बार। अगर तुम सी पॉइंट से लो-, हटाओगी लोड, मतलब 20 केजी लोड हटा दोगी सी पॉइंट पे जाके, तो अब वो अपना ओरिजिनल पोजीशन में रिट्रेस नहीं होगा, वो क्या होगा, इस तरफ आ जाएगा। ठीक, तो वही लिख रहे हैं we increase the load and after removal of load, after removal of load the wire Does not gains its original position, original, original length, original length वो गेन नहीं कर पाता है। ऐसा कहां पर हो रहा है ये खुशी, ऐसा कहां पर हो रहा है कि वो अपना ओरिजिनल लेंथ नहीं गेन कर पा रहा है? ये कहानी कहां पर हो रहा है? बी पॉइंट के बाद, बी पॉइंट के बाद ना ऐसा हो रहा है। बी पॉइंट से पहले तक तो वो अपना ओरिजिनल पोजीशन गेन कर पा रहा था, बी के बाद, बी के बाद जो भी पोजीशन आएगा उसमें वो अपना ओरिजिनल शेप नहीं गेन कर पाएगा। देखो ना, सी पॉइंट पे अगर जैसे पहुंचाएं उसको, ज्यादा खींच दिए तो जब वो सी पे पहुंचा तो देखो इसको जब वापस ट्रेस कर रहे तो देखो यहां पर आ रहा है, यहां पर आता तब ना उसको बोलते कि हाँ भाई उसका जो ओरिजिनल लेंथ है वो आ गया। स्ट्रेन आया मतलब क्या हुआ, स्ट्रेन देखो इस तरफ बढ़ रहा है, स्ट्रेस तो यहां पर जीरो है लेकिन देखो स्ट्रेन यहां पर है, कुछ खिंचाव उसमें है, तो इसीलिए यहां पर देख रहे हो ये बीसी रीजन, तो यहां पर बीसी रीजन के बारे में हम लोग ये बोल सकते हैं कि यहां पर परमानेंट स्ट्रेन आएगा। दोबारा फिर से एक बार अगर हम लोग बात करें यहां पर बीसी रीजन का, तो यहां पर एक परमानेंट स्ट्रेन आ जाएगा। परमानेंट स्ट्रेन मतलब परमानेंट खींचा रह जाएगा वायर। अगर तुम ये जो 20 केजी का लोड है उसको हटा भी दोगी तब भी वो क्या रहेगा, खींचा रह जाएगा। कहां पर के बारे बोल रहे हैं, बीसी के बारे, ठीक। तो यहां पर चलो लिखते हैं <clears throat> region BC, region BC has, uh, region BC has, region BC gives some permanent strain, permanent strain मतलब परमानेंट खींचा रह जाएगा wire, permanent strain to wire, wire permanently खींचा, कुछ उसमें खिंचाव जरूर दिखेगा। और वो खिंचाव कितना दिखेगा, वो खिंचाव बहुत कम खिंचाव दिखेगा, कितना दिखेगा, लेस देन 1%। भाई खिंचाव तो 1% से कम ही है, मतलब देखो, मतलब यहां पर देखो क्या लिख दिए हम, 1% से कम, 1% से कम कितना होता है, हैं? जैसे मान लो ये वायर था 1 मीटर का, ये 1 मीटर इसका कौन सा लेंथ है फुलजेंशिया, ओरिजिनल लेंथ, कौन सा लेंथ है, ओरिजिनल लेंथ। तो ये 1 मीटर से खींच के कितना हो जाएगा, 1.5 मीटर। तो 0.5 मीटर का तो खिंचाव है ना इसमें, अगर तुम यहां से लोड हटा दी तो, तो इतना खींचा रह जाएगा वायर। आया समझ में? तो ये कहां तक होगा, ये कहानी मतलब कि खींचा रह जाएगा कहां तक, सी तक। लेकिन जब तुम उसको छोड़ रही हो तो क्या वो ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। सी से छोड़ रही हो तो ओरिजिनल पोजीशन में नहीं आ रहा है, <coughs> ए से छोड़ रही हो तो आ रहा है, बी से छोड़ रही हो तो आ रहा है, बी के बाद नहीं आ रहा है। इसीलिए बी को हम क्या लिखवाए थे, इलास्टिक लिमिट, क्योंकि बी तक ही वो वापस अपना पोजीशन को गेन कर पा रहा था, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं सी के बाद क्या होगा। सी के बाद मेरा मूड और खराब हुआ, हम और वजन बढ़ा दिए। अभी कहां तक गए थे, 20 केजी तक, अब हम बढ़ा के इसको और कर देंगे 30 केजी।
तो सी के बाद हम किसको कितना बढ़ा कर देंगे? 30 केजी, यानी यहाँ तक ले जाएँगे। यानी हम किसको बढ़ा रहे हैं? स्ट्रेस को। स्ट्रेस को बढ़ा के कितना कर देंगे? 30 केजी, ठीक है, 30 केजी तक हम वायर को खींच देंगे। ए, तुम लोग को समझ में आया जी? बंद कर देगा। बी पोजीशन के बाद वो अपना ओरिजिनल लेंथ को गेन करना बंद कर देगा। कहाँ तक गेन कर रहा है? सिर्फ बी तक, क्योंकि बी ही एक लास्ट लिमिट है, इलास्टिक लिमिट, जहाँ तक वो अपना ओरिजिनल लेंथ को गेन कर रहा है। बी के बाद तुम कोई भी पॉइंट का बात करो, छोड़ोगी तो अपना ओरिजिनल लेंथ में नहीं आएगा। अच्छा, एक और खास बात, एक और खास बात यहां पर देखो, तुम ये मत सोचना कि सी के बाद अगर हम यहां से लाइन ड्रॉ करें तो ये यहां आ जाएगा ना। सी ऐसा पॉइंट है जहां पर वो वापस आने का कोशिश कर रहा है और वापस आ पा रहा है। सी के बाद, सी के बाद अगर तुम वजन बढ़ाती हो तो वो वापस भी नहीं आएगा। अरे भैया, बी तक तो वो पूरा वापस आ जा रहा था, ए तक पूरा वापस आ रहा था, वापस अपना ओरिजिनल लेंथ में आ जा रहा था। सी तक गई तो ओरिजिनल लेंथ से थोड़ा सा डिस्प्लेस हुआ, 1 मीटर से कितना का, कितना लंबा खींच गया, कितना लंबा खींच गया, 1.5 मीटर। लेकिन सी के बाद अगर तुम उसको छोड़ती हो, वजन लगाती हो लगाती हो, उसके बाद वजन हटा देती हो, पहले क्या कर रही हो, पहले उसमें वजन डाले जा रही हो, डाले जा रही हो, उसके बाद ना हटा रही हो, तो तुम उसमें और वजन डालती हो, उसके बाद फिर उससे हटाती हो वजन। तो अब ये मत सोचना भाई कि वो वापस आ जाएगा, मतलब ऐसा कुछ हम यहाँ पर लाइन डॉट नहीं, ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम। अब यहाँ पर कोई डॉटेड लाइन हम बनाने वाले नहीं है, क्योंकि वो सी के बाद अपना, अपना का जो उसका स्ट्रेचिंग का जो टेंडेंसी होता है वो खत्म हो जाएगा। क्या बोले हम, दोबारा बोले, सी के बाद उसका जो खींचने वाला टेंडेंसी है, यानी कि इलास्टिक, इलास्टिक बिहेवियर है, पूरे तरीके से वो खत्म हो जाएगा। किसके बाद? सी के बाद। इसीलिए जो तुमको ये जो सी डी रीजन दिख रहा है, सी डी रीजन, इसको हम बोलते हैं प्लास्टिसिटी। क्या बोलते हैं? प्लास्टिसिटी। प्लास्टिक देखी हो, प्लास्टिक को जब ऐसे खींचती हो <coughs> उसके बाद प्लास्टिक को छोड़ देती हो तो प्लास्टिक अपना शेप को वापस गेन कर लेता है। होता है क्या ऐसा? नहीं। प्लास्टिक को जब ऐसे खींचती हो तो वो परमानेंटली खींचा ही रह जाता है, बल्कि और उसको और खींचते ही चला जाएगा वो। नहीं, मतलब ऐसा नहीं होता कि और खींचते ही चला जाता है, लेकिन उसको खींचोगी ना तो वो वापस अपना पोजीशन में बिल्कुल नहीं आएगा प्लास्टिक। तो वही यहाँ पर सीडी रीजन कैसा है, प्लास्टिसिटी वाला रीजन है, यानी कि यहाँ पर प्लास्टिक बिहेवियर दिख रहा है, ठीक। तो अब यहाँ पर फाइनली क्या लिखोगी सीडी रीजन के लिए? After point C, after point C a small stress. Small stress समझ रही हो? स्मॉल स्ट्रेस यहां पर कितना था, ये 20 केजी था ना यहां पर वजन, 20 केजी का लोड को, 20 केजी का वजन को बांधी हुई थी वायर से। अब तुम 20 केजी को बढ़ा करके कर दी मान लो 25 केजी, कितना केजी का वजन बांधी? 25 केजी का। तो थोड़ा ही सा कि 25 नहीं, चलो थोड़ा कम और करते हैं, तुम 21 केजी का बांधी, मतलब 1 केजी बढ़ाई, कितना बढ़ाई? 1 केजी। देख रहे हो कितना आगे चल गया ये स्ट्रेन, इतना लंबा, मतलब अब वायर कमजोर पड़ चुका है। तुम स्ट्रेस थोड़ा सा बढ़ा रही हो, स्ट्रेस को तुम 20 से कितना की, हालांकि ये 20 और 21 स्ट्रेस नहीं हुआ, 20 और 21 तो लोड का वजन हुआ है ना, तो लोड को, लोड का वजन बढ़ाओगी उसी से ना स्ट्रेस बढ़ रहा है, लोड का वजन ही बढ़ाने से ना स्ट्रेस बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या है, फोर्स बाई एरिया, और तुम जितना ज्यादा ये वजन बढ़ाओगी उतना फोर्स बढ़ेगा, और जितना ये वजन बढ़ेगा, जित, जितना ये वजन बढ़ेगा उतना फोर्स बढ़ेगा, और जितना ज्यादा फोर्स उतना ज्यादा स्ट्रेस। इसलिए हम बोल रहे हैं कि ये वेट बढ़ाने से स्ट्रेस बढ़ जाएगा। ए आया ये समझ में? यहां पर हम वेट बढ़ाने से स्ट्रेस को क्यों कंपेयर कर रहे हैं? क्योंकि तुम वेट बढ़ा रही हो ना तो फोर्स बढ़ा रही हो, फोर्स बढ़ा रही हो तो क्या बढ़ा रही हो, स्ट्रेस। आया समझ में? तो तुम कितना की, 20 से कितना की, 21, मतलब ये सी पॉइंट पे 20 केजी का लोड था और उस तुम वजन को और बढ़ा के कितना कर दी, उसका लोड का जो रस्सी से लटका हुआ लोड उसको तुम 20 से 21 कर दी, तो देखो और स्ट्रेन बढ़ गया, और ज्यादा स्ट्रेन दिखने लगा। तो वही चीज अभी हम यहाँ पे लिख रहे हैं, after point C a small stress, a small stress produces, produces a large strain, large strain. थोड़ा सा स्ट्रेस से बहुत ज्यादा स्ट्रेन, थोड़ा सा स्ट्रेस लगाएं और इतना ज्यादा स्ट्रेन दिखाए एकदम, बहुत आगे चल गया ग्राफ। ठीक, अब आते हैं पॉइंट डी पे, अब आते हैं हम पॉइंट डी पे। <clears throat> पॉइंट डी का दो नाम है। पॉइंट डी पे सोच के बताना फुलजेंशिया, पॉइंट डी पे स्ट्रेस मैक्सिमम है कि मिनिमम? पॉइंट डी पे स्ट्रेस मैक्सिमम कि मिनिमम है? हाँ देखो हम बोल रहे हैं ये कि पॉइंट डी पे सोच के बताना, पॉइंट डी पे स्ट्रेस मैक्सिमम है कि मिनिमम है? देखो स्ट्रेस इधर है ना, तो स्ट्रेस पॉइंट डी पे क्या है, मैक्सिमम है। बोलो पॉइंट डी पे स्ट्रेस सबसे ऊपर है, ठीक। तो देखो पॉइंट डी को हम क्या बोलेंगे, पॉइंट डी को हम लोग बोलेंगे मैक्सिमम स्ट्रेस वाला point, maximum stress, maximum stress. और मान लो हम यहां पर जो, यहां पर 20 केजी का लोड था ना, यहां पर लोड को हम कितना कर दिया, मान लो 30 केजी, कितना कर दिए, 30 केजी। और 30 केजी के बाद हम लोड को बढ़ाना बंद कर दिए, मतलब अब यहां पर हम स्ट्रेस यानी कि जो फोर्स है उसको मैक्सिमम दे दिए। ये जो स्ट्रेस होता है फोर्स बाय एरिया, यहां पर मैक्सिमम कर दिए। अच्छा, उसके बाद स्ट्रेन बढ़ना बंद हो गया कि अभी भी बढ़ रहा है स्ट्रेन? देख के बताओ तुम लोग, स्ट्रेन अभी भी बढ़ रहा है कि बंद हो गया बढ़ना? हम तो यहां पर डी पे मैक्सिमम कर दिए, देखो स्ट्रेन उसके बावजूद नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि वायर अब लिक्विड के जैसा बह रहा है। अरे लिक्विड कैसा होता है, अपने अपने, मतलब वो मूवी में नहीं देखी हो, मूवी में जो हीरो ऐसे रस्सी में लटका रहता है, ठीक है, उसके बाद फिर रस्सी धीरे धीरे खुद पतला होते होते, थिनिंग नहीं होता रस्सी का, उसके बाद रस्सी खुद पतला होते होते टूट जाता है। तो देखो वही हो रहा है, वायर को अब हम कुछ नहीं कर रहे हैं, अब हम ये 30 केजी का लोड दिए थे बस रुक गए हम, और ये 30 केजी वाला लोड अब हम और मतलब लोड देना बंद कर दिए, मतलब 30 से ज्यादा अब हम उसको लोड नहीं दे रहे हैं। जो वायर है उसमें 30 केजी से ज्यादा अब हम लोड नहीं दे रहे हैं, उसके बावजूद देखो ये अपने आप और खींचते जा रहा है, खींचते जा रहा है, खींचते जा रहा है, और ई पॉइंट पे आके क्या हो रहा है, वायर टूट जा रहा है। आया समझ में? तो यहां पर पॉइंट डी पे क्या है, मैक्सिमम स्ट्रेस, या फिर इसको हम लोग टेंसाइल स्ट्रेस भी बोलते हैं, टेंसाइल स्ट्रेस।
पॉइंट डी पे मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस है, पॉइंट डी पे, ठीक। अब आते हैं लास्ट मेरा डी रीजन पे, है ना। अब आते हैं last region D, region D, ये देख रही हो ये डी रीजन, ठीक है। डी रीजन में क्या हो रहा है, without, without applying, without applying any stress strain increases, strain increases, strain increases. बिना कोई स्ट्रेस लगाए, देखो ध्यान से, ये डी रीजन में हम स्ट्रेस यानी कि खिंचाव नहीं लगा रहे हैं, ये अपने आप ऐसे इधर जा रहा है। और ई पॉइंट पे क्या आ जाता है, फ्रैक्चर पॉइंट, है ना। यहां पर अब लिखते हैं लास्टली पॉइंट ई के बारे में, पॉइंट ई के बारे में। पॉइंट ई में क्या हो जाता है, <clears throat> finally the wire breaks, finally the wire breaks, है ना। इसको हम लोग ब्रेकिंग पॉइंट ये ब्रेकिंग पॉइंट नहीं बोलते हैं, पॉइंट ई को हम लोग फ्रैक्चर पॉइंट ही बोलते हैं, ब्रेकिंग पॉइंट नहीं बोलते हैं। ये जो डी पॉइंट देख रही हो इसको ब्रेकिंग पॉइंट बोलते हैं। डी पॉइंट का एक और नाम लिख लो, डी पॉइंट का एक और नाम लिख लो, क्या बोलते हैं डी पॉइंट का एक और नाम, breaking point, breaking point. D को हम लोग ब्रेकिंग पॉइंट बोलते हैं। और रीजन डी में क्या हो रहा है, हम स्ट्रेस तो यहां पर लगाना बंद कर दिया ना, हम स्ट्रेस कब तक लगाएं, हम स्ट्रेस यहां तक लगाएं, उसके बाद हम स्ट्रेस हटा दिए, सारा लोड वोड हटा दिए, वायर को फ्री कर दिए, अपने अपने वायर ऐसे अपने झूलते झूलते वायर अपने क्या हो गया, टूट गया, ठीक। तो ये हुआ स्ट्रेस Strain Curve. और ये किसके लिए है भाई, एल्यूमिनियम के लिए, कॉपर के लिए। एल्यूमिनियम और कॉपर जैसा वायर जो होता है ना, उसमें ऐसा हम लोग देखते हैं कहानी। ये केजी उजी हटा दे रहे हैं, ये सब नहीं लिखना है, ठीक है। यहां तक तुमको पूरा करके आना है, अगर स्ट्रेस Strain Curve आया एग्जाम में तो यहां तक पूरा एक्सप्लेन करना है, ई पॉइंट तक। ई पॉइंट को फ्रैक्चर पॉइंट या रप्चर पॉइंट भी बोलते हैं, दोनों नाम होता है, फ्रैक्चर पॉइंट या रप्चर पॉइंट का। रबड़ के लिए भी ग्राफ बनता है, लेकिन रबड़ में तो तुरंत फ्रैक्चर होता है ना, अरे रबड़ ऐसे मोड़ोगी मोड़ोगी रबड़ तो तुरंत टूट जाता है, तो इसलिए रबड़ के लिए ग्राफ नहीं होगा, रबड़ के लिए कुछ और ग्राफ बनेगा। और मेन ये स्ट्रेस Strain Curve किसका हुआ, फिर से दोबारा रिपीट कर रहे हैं, डक्टाइल के लिए, डक्टाइल मटेरियल्स के लिए। ब्रिटिल के लिए कुछ और होगा, ब्रिटिल मटेरियल जैसे कि कांच का प्लेट, तो उसके लिए कुछ और होगा ग्राफ, ठीक है। तो ये पूरा हो गया स्ट्रेस Strain Curve.